Hello friends, welcome to learn economics and law. मेरा नाम प्रियंका वशिष्ठ है। मैंने अब जैसे आपसे बात करी थी पहले कि हम स्कैनर करेंगे, तो मैं टैक्समैन का मैंने आपको एक मैंने वीडियो भी बनाई थी, टैक्समैन का स्कैनर लेके आई थी corporate restructuring का, जिसमें मैंने आपको कहा था कि मैं कुछ क्वेश्चंस कराऊंगी। ठीक है, तो हमने जो क्वेश्चन मॉड्यूल से कर लिए वही हम लेके चल रहे हैं। अब दिसंबर में, जैसे 22 दिसंबर में पेपर है, उसके रिगार्डिंग हम क्वेश्चन करेंगे। तो देखिए जो मॉड्यूल है ये है मेरे पास है, ठीक है, इससे मैं आपको करवाऊंगी दो क्वेश्चन। <clears throat> फ़िलहाल दो क्वेश्चन है, उसमें एक्चुअली टैक्समैन का जो स्कैनर है वो सबसे बेस्ट है, क्योंकि टैक्समैन के स्कैनर में ख़ास बात क्या है, ये टॉपिक वाइज आपको लेके चलता है, सब टॉपिक वाइज लेके चलता है। और इसमें सारे ये पिछले साल कौन से ईयर में ये क्वेश्चन आए हैं, कौन से ईयर में नहीं आए हैं, सब आपको बताता है। तो ये 19 से लेकर अब आपके 21 तक का सारा डाटा आपको देता है कि कौन-कौन से क्वेश्चन आए हैं, कौन-कौन से नहीं आए हैं। ठीक है, तो इसमें चैप्टर 1 है टाइप ऑफ corporate restructuring. ठीक है, type of corporate restructuring first chapter है। इसमें दो क्वेश्चन दिए हुए हैं जो मैं आपको बताऊंगी, और दोनों क्वेश्चनों के आंसर जो हैं वो सेम है, और आपके corporate restructuring amalgamation merger से रिलेटेड ये क्वेश्चन है, और दोनों क्वेश्चनों का एक ही आंसर है। और ये क्वेश्चन आए आपके दिसंबर 2019 में, 5 नंबर का क्वेश्चन आया है ये, और जून 2019 में नए सिलेबस के हिसाब से आपके 5 नंबर का क्वेश्चन आया है ये, यानी कि 2019 में ये दिसंबर में भी आया है और जून में भी आया है। ठीक है, <clears throat> दोनों उसमें अटेम्प्ट में आया है ये। तो हम इसको पढ़ते हैं और आंसर सेम है, क्वेश्चन का बस कहने का थोड़ा सा तरीका अलग है, उसको देखते हैं। It is generally accepted that all mergers acquisition have one common goal regardless of their category और स्ट्रक्चर। यानी कि आप हमें बताएं कि अमर merger और एक्विजिशन जो है कैटेगरी और स्ट्रक्चर को छोड़ के कैसे आपको बेनिफिट देते हैं, कैसे वो हम उसको जनरली एक्सेप्ट करते हैं। Give your opinion indicating the benefit that companies can derive upon by merging. ठीक है, यानी कि आपको uh, अपना ओपिनियन देना है किसके रिगार्डिंग, बेनिफिट को लेके चल के आपको बताने हैं कि कंपनीज जब अमलगमेशन merger करती है, एक्विजिशन करती है, तो उसके बाद वो कैसे ड्राइव करती है, कैसे चलती है वो। ठीक है, <clears throat> एक क्वेश्चन तो ये ये आया था क्वेश्चन आपका दिसंबर 2019 में 5 नंबर का क्वेश्चन आया था। उसके बाद जून 2019 में आया था, यही क्वेश्चन इस तरीके से दिया था, सर्कमस्टांसेस और रीज़न that prompt और motivate the management to resort the corporate restructuring. Brief analysis the phrase giving or sitting certain noted mergers और demergers during the last couple of years. यहाँ पर आपसे एग्जाम्पल भी पूछ लिए हैं कि लास्ट कपल ऑफ ईयर्स में जो demergers मर्जर्स हुए हैं उनका भी आप एग्जाम्पल दे दीजिए जो लेटेस्ट में हुए हैं, ये भी आपसे पूछ लिया। और क्वेश्चन वही है <clears throat> कि आपको बताना है। बेसिकली इन दोनों क्वेश्चनों का मर्म ये है कि अमलगमेशन merger कंपनीज क्यों करती है, इसके क्या बेनिफिट हैं, और जो corporate restructuring जो कंपनी होती है उस पर क्या ऐसे बेनिफिट होते हैं जो, और ऐसी कौन सी मजबूरी होती है जिनके कारण उन्हें अमलगमेशन merger एक्विजिशन वगैरह करने पड़ते हैं, और ये सब करने के बाद उन्हें क्या क्या बेनिफिट होते हैं। ठीक है, तो इसमें आंसर भी आप देखेंगे, टैक्समैन का जो स्कैनर है उसमें आंसर भी बहुत अच्छे तरीके से दे रखे हैं। यदि आप एक तरीके से उसको लेके चलेंगे तो उसमें आंसर भी बहुत बेहतर आपको मिल जाएंगे। जैसे मैंने बताया था, अब देखो इसका answer merger amalgamation acquisition are form, बहुत छोटे लफ्ज़ों में पिन पॉइंट बात करेंगे, ठीक है ना, ज़्यादा नहीं करेंगे। Merger amalgamation acquisition are form of inorganic growth strategy, ये मैंने आपको पहले भी बताया था। दो तरीके की ग्रोथ होती हैं, अमल ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक, ये मैं आपको वीडियो में करवा चुकी हूँ। तो ऑर्गेनिक ग्रोथ तो वो होती है जब आप अपने बिजनेस को कस्टमर बेस बढ़ाते हो, बिजनेस में कोई चेंजेस करते हो, टेक्नोलॉजी में चेंजेस करते हो, मतलब अपने ही इंटरनल बिजनेस में आप चेंजेस करके उसको ग्रो करते हो, उसको ऑर्गेनिक ग्रोथ कहते हैं। और इनऑर्गेनिक, ये merger amalgamation acquisition merger demerger, ये सब इनऑर्गेनिक ग्रोथ में आते हैं, यानी कि ये ऑर्गेनिक ग्रोथ नहीं है, ये अपने आप नहीं ली हुई, ये आपने फोर्सफुली कोई टर्म एंड कंडीशन करके कुछ लेके कुछ दे के आपने ग्रोथ ली है। ठीक है, तो ये आपकी पहली लाइन में लिखा है, आप ये पॉइंट समझ लीजिए, ये एक पॉइंट बनता है कि जो अमलगमेशन merger है ये इनऑर्गेनिक ग्रोथ स्ट्रैटेजी के अंदर आते हैं। ठीक है, उसके बाद such corporate restructuring strategies have one common goal. ठीक है, एक कॉमन गोल रखती है। आपसे पूछा गया है कि गोल बताइए कि क्यों करते हैं एक्विजिशन एंड merger, ठीक है, क्या कारण है ये, तो उसका एक कॉमन गोल है क्रिएट सिनर्जीज, यानी कि आपस में तालमेल बैठाना, आपस में सामंजस्य बैठाना, आपस में मिलजुल के काम करके अपनी भी ग्रोथ करनी और दूसरों की भी ग्रोथ करनी। ये मैंने आपको वीडियो में पहले भी बताया था। दो तीन बातें, पहली बात हो गई इनऑर्गेनिक ग्रोथ, ठीक है, क्रिएट सिनर्जी, तालमेल बना के चलेंगे। कई बार ऐसा होता है ज्योग्राफिक सिचुएशन कुछ ऐसी होती है कि जहाँ पर आपकी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है वहाँ पर वो आपको उतना बेनिफिट उतना प्रॉफिट नहीं देंगे, आपकी कॉस्ट भी ज़्यादा बढ़ेगी, ठीक है ना। पर यदि आप किसी और कंपनी के साथ टाई अप कर लेते हैं, merger अमलगमेशन एक्विजिशन कुछ ऐसा कर लेते हैं, तो क्या होगा, आपकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट कम होगी और उसके लिए आपको प्रॉफिट आपका बढ़ेगा। मेन तीन चीज़ें आपको बताई हुई हैं, कॉस्ट कम करिए अपने, ठीक है, जो अपना प्रोडक्शन है, जो आपका जो कॉस्ट है, जो आपका जो प्रोडक्ट है उसकी कॉस्ट कम कीजिए, ठीक है, एक्सपेंस मतलब अपने कम कीजिए, उसके बाद अपने प्रॉफिट को बढ़ाइए और अपने जो रिसोर्सेज हैं, तीन बातें हैं, उनको बेहतर तरीके से इस्तेमाल करिए। इन सब चीज़ों को करने से ही आपका प्रॉफिट बढ़ेगा। आपकी कॉस्ट, आपको अपनी कॉस्ट कम करनी है, आपको अपने रिसोर्सेज को, किसी भी तरीके के रिसोर्सेज को बेहतर तरीके से इस्तेमाल करना है। इन दोनों को करने के बाद क्या होगा, आपका प्रॉफिट तभी बढ़ेगा, आपका प्रॉफिट बढ़ेगा। तो इन्हीं सब चीज़ों को करने के लिए, इन तीन चीज़ों को प्राप्त करने के लिए ही आप अमलगमेशन, merger, एक्विजिशन ये सब चीज़ें करते हैं। यदि आपकी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट कहीं ऐसे है जहाँ पर आपकी कॉस्ट कम नहीं हो रही बल्कि बढ़ के आ रही है, तो आप ना तो कंपटीशन बीट कर पाएंगे, ना ही आप प्रॉफिट कमा पाएंगे, ठीक है। यदि आप किसी ऐसी कंपनी के साथ अमलगमेशन merger कर लेते हैं जहाँ से आपकी कॉस्ट कम होगी तो आपका क्या होगा, प्रॉफिट बढ़ेगा। तो उसमें अमलगमेशन merger आ गया जिससे आपका प्रॉफिट बढ़ा, ठीक है ना। तो ये क्या है, क्रिएट सिनर्जी, ठीक है, ये पॉइंट हो गया एक, ठीक है। पॉइंट मतलब ये पैराग्राफ में लिखे हुए हैं, मैं आपको आपके दिमाग में बैठाने के लिए पॉइंट बता रही हूँ। देखिए मैं समझा रही हूँ तो मुझे समझाने में टाइम लगेगा, ठीक है ना, मैं थोड़ा हो सकता है एक्स्ट्रा भी बोल रही हूँ, पर जब आपके यदि एक बार दिमाग में बात बैठ गई तो फिर आपको सिर्फ एक बार रीड आउट करने से ही पेपर में हो जाएगा। क्योंकि पेपर में आपके ये जो किताब है ना, हमारे जब हम पढ़ते थे, जब हमारे सर देते थे कि प्रोफेशनल एग्ज़ाम है तो ऐसे नहीं होगा कि आप लेके बैठे हो और एक एक लाइन पढ़ रहे हो, डेली पेपर होते हैं। अब मतलब छुट्टी नहीं होती, संडे की भी छुट्टी नहीं होती थी जब, अब तो मुझे पता नहीं क्या है, पर जब हम पेपर देते थे तो संडे की भी छुट्टी नहीं होती थी, संडे भी पड़ता था तो उसके भी पेपर होता था। तो पेपर ऐसे जब पेज आपका शुरू होगा ना, जिस भी बुक से, जिस भी स्कैनर से, जिस भी जिस भी किताब से आप पढ़ रहे हैं, पेपर के यदि आप आज पेपर दे के आए हैं, कल आपका फिर पेपर है, तो रिवीजन बस ऐसे होना चाहिए, इतनी ही देर लगनी चाहिए एक पेज को करने में। यहाँ से आपने उंगली शुरू करी और ये आपका रिवीजन ख़त्म इस पेज का, आपको पता लग गया कि इस पेज पे क्या क्या लिखा है। अगला पेज ऐसे ऐसे रिवीजन करेंगे, इतनी प्रैक्टिस कर लीजिए कि ऐसे रिवीजन हो जाए तो फिर आपको कोई मात नहीं दे सकता, आपके नंबर भी आ जाएंगे और आप रिवीजन भी कर लेंगे और आप बाद में कंपनीज में जाके ज़्यादा तरीके से, बेहतर तरीके से काम भी कर पाएंगे। और वो सब चीज़ तब होंगी जब आप जो चीज़ पढ़ रहे हैं उसको रटने के बजाय उसको समझ के करेंगे, तो आपको एक बार पढ़ने से ही काम ख़त्म हो जाएगा, बार बार आपको उसको चीज़ को देखनी भी नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो दो पॉइंट हो गए, एक इनऑर्गेनिक ग्रोथ, और क्या होता है ना, आंसर जनरली सिमिलर ही होते हैं, ठीक है। यही चीज़ यदि आप अमलगमेशन merger के किसी भी क्वेश्चन में लिखी आएंगे ना, अमलगमेशन merger के कि इनऑर्गेनिक ग्रोथ स्ट्रैटेजी होती है, अमलगमेशन merger का कोई भी क्वेश्चन आया और आप ये लाइन लिखे आए तो कोई गलत नहीं कर सकता इसको, ठीक है। तो create synergy, such synergy effect makes the value of combined companies greater than the sum of two parts, यानी कि दो हिस्से हैं कंपनी, यदि दो कंपनी है तो वो आपस में इतना प्रॉफिट नहीं देंगी जितनी कि यदि वो दो से एक हो जाए तो वो प्रॉफिट आपको देंगी।
एग्जाम्पल के तौर पे यदि आप सौ रुपये कमा रहे हैं, अपना मैक्सिमम कॉस्ट कम करके, अपना मैक्सिमम रिसोर्सेज को यूज़ करके आप सौ रुपये से ज़्यादा नहीं कमा सकते। जो दूसरी आपके साथ की कंपटीटर कंपनी है वो भी सौ रुपये कमा रही है, ठीक है। आप दोनों ही अपने मैक्सिमम यूज़ करके अपने रिसोर्सेज का सौ सौ रुपये कमा रहे हैं, आपकी दोनों की सौ रुपये आप कमा रहे हैं, सौ रुपये आप टोटल दो सौ रुपये है, इंडिविजुअल है आप अभी अलग अलग कंपनी है। पर यदि आप ऐसा कुछ समझ रहे हैं कि यदि हम दोनों मिल जाएं, हम दोनों अमलगमेशन merger कर लें, हम कोई कॉन्ट्रैक्ट कर लें, हम कोई डील साइन कर लें, जिससे क्या हो यदि हम काम करेंगे तो हमें चार सौ रुपये का प्रॉफिट होगा, ठीक है। यदि दोनों मिलके काम करेंगे इसी काम को तो चार सौ रुपये का प्रॉफिट होगा, अलग अलग करेंगे तो सौ सौ रुपये का ही होगा, दो सौ रुपये कमाएँ। पर यदि साथ में करेंगे तो दो सौ रुपये चार सौ रुपये का होगा। तो क्या होगा, दो सौ रुपये आपने भी कमाया और दो सौ रुपये उसने भी कमाया, प्रॉफिट उसका भी है, प्रॉफिट आपका भी है। काम ज़रूरत क्या है, सिर्फ इन सब चीज़ों में ज़रूरत क्या है, अमलगमेशन merger की ज़रूरत है, सोच की ज़रूरत है, आपस में तालमेल, सिनर्जी की ज़रूरत है, आपस में तालमेल बैठाइए, ठीक है ना। <clears throat> तो ये मैंने आपको एग्जांपल दिया, इसलिए ये कह रहे हैं कि यदि दो कंपनियां आपस में अलग-अलग इंडिविजुअल है तो वो इतना बेनिफिट नहीं देती जितना कि आपस में मिलके वो दो कंपनियां प्रॉफिट और बेनिफिट देती हैं। Basically synergy may be the form of increased revenue. Synergy यानी आपस में तालमेल करके आप अपना रेवेन्यू बढ़ाते हैं, एंड कॉस्ट सेविंग यानी कि कॉस्ट को कम करके कम करते हैं। वही बात जो मैंने आपको बताई, अपने रिसोर्सेज को बेहतर यूज़ करना, अपनी कॉस्ट को कम करना, तभी आपका प्रॉफिट बढ़ेगा। Corporate restructuring aim at improving the competitive position of an individual business, maximisation is contribution to corporate objectives, यानी कि कॉर्पोरेट ऑब्जेक्टिव्स जो हैं आपके आपके और आपकी कंपनी के, उसको अचीव करने में, कंपटीशन को भी बीट करने में, सब चीज़ों में amalgamation merger आपकी हेल्प करता है। अब इसमें लिखा है through merger acquisition companies hope to benefit from the following, क्योंकि क्वेश्चन हमें हमसे बेनिफिट पूछें कि amalgamation merger कंपनी को क्यों करने पड़ते हैं, ठीक है। ये तो हमने एक पैराग्राफ में एक भूमिका बना दी आंसर की। अब उसके बाद आपको एग्जाम्पल भी देने हैं, नीचे वाला जो जून 2019 में आए उसमें आपसे एग्जाम्पल भी मांगे हैं कि लास्ट कपल ऑफ ईयर्स में क्या क्या एग्जाम्पल हुए हैं demerger, उसके merger के एग्जाम्पल दे दीजिए और उसमें बेनिफिट पूछें। तो आप वही बताएंगे। फर्स्ट पॉइंट बनेगा आपका इंक्रीज इन मार्केट शेयर, ठीक है। Merger facility increase in market share of the merged company. Such rise in market share is achieved by providing an additional goods services as needed by client. Horizontal merger is the key is the key to increasing market share, ठीक है। यानी कि आप दूसरे के साथ जब amalgamation merger एक्विजिशन करते हैं तो आप एक दूसरे के साथ कंबाइन करते हैं और एक दूसरे की मदद करते हैं, जिससे क्या होता है आपका मार्केट शेयर इंक्रीज होता है। और हॉरिजॉन्टल merger करते हैं यानी कि अपनी सी सेम जो कंपटीटर कंपनी है उसके साथ आप merger अमलगमेशन करते हैं तो आपका मार्केट का शेयर बढ़ता है, आपका प्रॉफिट बढ़ता है। जैसे आइडिया, और इसमें एग्जांपल दिया है आइडिया और वोडाफोन का।
ठीक है, आइडिया और वोडाफोन कंपनी का अमलगमेशन merger हुआ था, तो उसमें क्या हुआ था, हॉरिजॉन्टल merger हुआ था। ये सेम कंपनी में, जब जब सेम कंपनी में merger होता है तो उसको हॉरिजॉन्टल merger बोलते हैं। जब सेम कंपनी में merger हुआ तो आपका मार्केट शेयर बढ़ा, ठीक है, आप आइडिया का भी बढ़ा और वोडाफोन का भी बढ़ा। <clears throat> सेकेंड पॉइंट है रिड्यूस कंपटीशन। जब आपस में दो कंपटीटर कंपनी आपस में सिनर्जी कर लेंगी, तालमेल बैठा लेंगी, अमलगमेशन merger कर लेंगी, तो कंपटीशन तो ख़त्म हो ही जाएगा, नॉर्मल सी बात है। Horizontal merger result in reduction in competition, ये ऐसा सिर्फ हॉरिजॉन्टल merger में होगा। इसका एग्जांपल इन्होंने दिया है कि एचपी का और कॉम्पैक्ट का, जो एचपी कंप्यूटर कंपनी है और एक कॉम्पैक्ट कंपनी है, इसने आपस में अमलगमेशन merger करा था, तो इन्होंने आपस में कंपटीशन को ख़त्म किया था। लार्ज साइज़, यानी कि यदि आप ऑर्गेनिक ग्रोथ से लार्ज, थर्ड पॉइंट है लार्ज साइज़, यदि आप ऑर्गेनिक ग्रोथ से लार्ज साइज़ करने में, ब्रांड बनाने में, अपने कंपनी की ग्रोथ करने में लगेंगे तो बहुत टाइम लगेगा। यदि आप अमलगमेशन merger करेंगे तो आप जल्दी अपने कंपनी के साइज़ को, अपने बिजनेस के साइज़ को बढ़ा सकते हैं। ठीक है, इसमें ये पॉइंट है एक, और इसका एग्जांपल ये देते हैं Sun Pharmaceuticals and Ranbaxy Pharmaceuticals company आपस में जो मर्ज हुई थी, इसका क्या होगा, साइज़ बड़ा हो गया था। सन फार्मा का साइज़ इतना बड़ा नहीं था, ना तो रैनबैक्सी का साइज़ इतना बड़ा था, पर जब इन्होंने अमलगमेशन merger कर लिया तो इनका साइज़ आपस में बड़ा हो गया। Economics ऑफ स्केल, ये मैंने आपको करवाया था। Economics of scale, merger result in enhance economic of scale due to which either there is reduced in cost per unit and increase in output production reduced cost per unit। यानी कि आप ये यही बात कह रहे हैं Economics ऑफ स्केल, यानी कि आप अपनी कॉस्ट को कम करिए। कॉस्ट को जो मैंने आपको एग्जांपल दिया था, कॉस्ट कम कब होगी, जब आप दूसरे के साथ मिलके काम करेंगे, ठीक है, और आपका प्रॉफिट बढ़ेगा और आपके रिसोर्सेज का बेहतर तरीके से इस्तेमाल होएगा। ठीक है, फिफ्थ पॉइंट है टैक्स बेनिफिट। ठीक है, कंपनीज आपस में यदि अमलगमेशन merger करती हैं तो वो टैक्स का बेनिफिट लेती हैं, और सबसे ज़्यादा टैक्स का बेनिफिट किस में मिलता है, सेट ऑफ में और कैरी फॉरवर्ड में मिलता है। और ये कौन से अंडर सेक्शन 72 ए के तहत इनकम टैक्स एक्ट में आप बेनिफिट इसका ले सकते हैं। ठीक है, न्यू टेक्नोलॉजी मिलती है, यदि दो कंपनी आपके पास कोई टेक्नोलॉजी है और आपकी पड़ोसी आपकी आपकी कंपटीटर कंपनी है उसके पास भी एक अलग नई टेक्नोलॉजी है, तो यदि आप दोनों आपस में अमलगमेशन merger करते हैं तो एक तो दोनों की टेक्नोलॉजी मिलेगी, दोनों के एम्प्लॉयज़ बढ़ेंगे घटेंगे, ठीक है ना, अपनी आपकी टेक्नोलॉजी मिलेगी, आपको नई राह मिलेगी, आप एक दूसरे के साथ यूज़, एक दूसरे की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके अपने साइज़ को बढ़ा सकते हैं, जिससे क्या होगा, दोनों की टेक्नोलॉजी आपस में मिलके एक ग्रोथ वाली, एक प्रॉफिट वाली कंडीशन क्रिएट करेंगी, जैसे डेल का हुआ था और ईएमसी का हुआ था। स्ट्रॉन्ग ब्रांड यानी कि आप यदि अपनी कंपनी में अपने अपनी किसी कंपनी का आज कोई कंपनी खोलती हैं तो उसका यदि आप ब्रांड बनाने चलेंगे तो उसमें एक ब्रांड ऐसे नहीं मिलता, गुडविल ऐसे नहीं बनती है, उसमें बहुत टाइम लगता है, बहुत टाइम लगता है, बहुत पैसा लगता है, बहुत दिमाग लगता है। पर यदि आप किसी ऐसी कंपनी के साथ टाई अप कर लेते हैं, merger अमलगमेशन कर लेते हैं जो ऑलरेडी ब्रांड बना हुआ है, तो क्या होगा, आपका ब्रांड क्रिएट हो जाएगा, ठीक है, स्ट्रॉन्ग ब्रांड बन जाएगा, जैसे टाटा मोटर्स और जगुआर का हुआ था, ठीक है, अमलगमेशन merger उन्होंने कहते हैं। डोमिनेशन यानी कि यदि आप इसमें companies engage in merger acquisition to become a dominant player and market leader in their respective sector, ठीक है। However such dominance shall be subject to regulation to the competition act 2002, यानी कि आप एक प्रभावी कंपनी बनते हो यदि आप किसी अपनी कंपटीटर कंपनी के साथ या अपनी किसी कंपनी के साथ अमलगमेशन merger करते हो तो आप क्या बनते हो, एक प्रभावी कंपनी बनते हो जो अपनी हिसाब से कंपटीशन को चला सकता है कंपटीशन एक्ट के रूल्स रेगुलेशन के हिसाब से। डाइवर्सिफिकेशन मिलता है, जैसे रिलायंस इंडस्ट्रीज़ और नेटवर्क टीवी, यदि आप वर्टिकल merger करते हो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ और नेटवर्क टीवी 18 का जो आपका अमलगमेशन merger हुआ था और डाइवर्सिफिकेशन मिलता है, मैंने आपको बताया भी था। यदि कंपनी मान लीजिए एक सेक्टर में आप, मैंने एग्जांपल दिया था इसमें स्टॉक मार्केट में जब आप इन्वेस्ट करते हैं, मान लीजिए आपके पास एक लाख रुपए हैं और आप एक लाख के एक लाख बैंक सेक्टर में लगा देते हैं, तो यदि बैंक डूबे तो सारा आपका पैसा डूब जाएगा। इसलिए बेहतर है कि आप दस हज़ार किसी बैंक सेक्टर में लगाइए, दस हज़ार सीमेंट कंपनी में लगाइए, दस हज़ार आईटी में लगाइए, तो क्या होगा, यदि पूरी बैंक सेक्टर डूबेगा, बैंक सेक्टर की कोई इन्फॉर्मेशन आती है, आरबीआई को नोटिफिकेशन देती है, तो क्या होगा, आपके बाकी के पैसे तो सेव हैं, बाकी के सेक्टर तो बढ़ेंगे। ऐसी कंपनी में डाइवर्सिफिकेशन है। यदि आपका एक सेक्टर किसी वजह से नहीं चल रहा है, प्रॉफिट नहीं दे पा रहा है किसी टाइम पीरियड ड्यूरेशन में, तो क्या होगा, दूसरा सेक्टर आपको कमा के देता रहेगा, आप सर्वाइवल की स्थिति में हमेशा बने रहेंगे। इसलिए अपने बिजनेस को हमेशा डाइवर्सिफिकेशन अलग-अलग बांट के चलना चाहिए, ठीक है। रिवाइवल ऑफ सिप कंपनी, यदि ये कोई बैंक्रप्सी कंपनी है या जो फाइनेंशियली हालत जिसकी ठीक नहीं है, वो कंपनी किसी ऐसी कंपनी के साथ मिलती है जो फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, तो क्या होगा, आपको बेनिफिट ले सकते हो आप उस कंपनी का, उसका सर्वाइवल हो जाएगा, वो टिक पाएगी कंपनी, ठीक है, उसके एम्प्लॉयज़ टिक पाएंगे, वो सर्वाइवल वाली कंडीशन में आएगी। Notable mergers, demerger, acquisition that took place at the Myntra acquiring, इसमें रिलायंस एक्वायरिंग नेटवर्क टीवी 18, ठीक है, सन फार्मा एब्जॉर्बिंग रैनबैक्सी, विप्रो demerger, ठीक है, रिलायंस इंडस्ट्रीज demerger, ये सब इसमें दिया हुआ है और यही इसमें एग्जांपल दिया हुआ है। तो इसमें टोटल 10 पॉइंट दिए हुए हैं, मोटे मोटे 10 पॉइंट है। यदि आप टिप्स पे भी करेंगे तो भी हो जाएंगे, आपका मार्केट शेयर बढ़ता है, आपका कंपटीशन कम होता है, साइज़ आपका बढ़ता है, डाइवर्सिफिकेशन होता है, रिवाइवल होता है इसी कंपनी का, डोमिनेशन पावर बढ़ती है, आपका स्ट्रॉन्ग ब्रांड बढ़ता है, न्यू टेक्नोलॉजी आती है, ठीक है, टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं और इकोनॉमिक्स ऑफ स्केल कर सकते हैं आप, ठीक है, ये अमलगमेशन merger से। तो ये हो गए, ये दोनों क्वेश्चंस हैं, ठीक है, इन दोनों क्वेश्चंस के ये आंसर है, मैंने आपको टिप्स में करवा दिए हैं। पॉइंट आप यदि आप मेरी ये पूरी वीडियो देखेंगे, मतलब थोड़ी सी हो सकता है थोड़ी सी खिंच रही हो, थोड़ी सी लंबी हो रही हो, मैं कोशिश करूँगी थोड़ी सी कम लंबी करने की, पर यह है कि यदि आपको डिटेलिंग में आपको ये वीडियो आप देख लेंगे तो आपको डिटेलिंग में बेसिक से सब कुछ समझ में आ जाएगा, तो आप ये क्वेश्चन दोनों कर सकते हैं, ठीक है। ये स्कैनर के मैंने दो क्वेश्चन कराए हैं, ऐसी मैं डेली कोशिश करूँगी मैं डेली वीडियो बना पाऊँ, ठीक है, और मैं क्वेश्चन आपके लेके आऊँगी, ठीक है, क्योंकि अब दिसंबर में पेपर भी आ रहे हैं तो क्वेश्चन से आपको हेल्प मिलेगी, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन मैं लेके आऊँगी, ठीक है। यदि कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं, और यदि आ, कुछ और चीज़ आपको पूछना हो, कोई और चीज़ की आपको वीडियो चाहिए हो तो वो भी आप बता सकते हैं, ठीक है। बाय। वीडियो को लिया लाइक करना, शेयर करना, यहाँ तक देख लिया तो लाइक करके जाना, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है। बाय।